हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल CONSTANCE MIND में। पीएचडी एडमिशन फॉर्म 2021-22 का आ चुका है काशी हिंदू विश्वविद्यालय banaras hindu University का, जो कि आप हम आपको अपने चैनल के माध्यम से पहले भी बता चुके थे कि 20-21 का फॉर्म 20-21 का एडमिशन हुआ था और 21-22 का होना बाकी था। तो अब फॉर्म आ चुका है, 20 तारीख से फॉर्म जो है ये नोटिफिकेशन अवेलेबल हुआ है। थोड़ा टाइम की कमी होने की वजह से थोड़ा वीडियो लेट आ रही है और टेलीग्राम से अगर जुड़े हैं तो वहाँ भी हमने नोटिस दे दी है और फरवरी तक फॉर्म भरा जाएगा, अभी काफ़ी टाइम है। तो वीडियो देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट, और आपको ये भी बता देते हैं कि जो नेट का एग्ज़ाम अभी दिए हैं कैंडिडेट, जिनका अभी रिजल्ट अप्रैल में आने वाला है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं इसमें। यहाँ पर दो कैटेगरी है, पीएचडी तथा एक पीएचडी है और एक पीएचडी एग्जेम्प्ट कैटेगरी है, तो दोनों में आप फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट आप देख लीजिए, availability of R E T MPhil integrated MPhil 2021 online form on the entrance test portal, तो बीस एक दो हज़ार बाईस से। लास्ट डेट जो है online application R E T MPhil integrated MPhil 2021 का पंद्रह दो दो हज़ार बाईस से पंद्रह फरवरी रहने वाला है। और एडमिट कार्ड इसका जो है R E T M Phil का नौ तीन दो हज़ार बाईस को आ जाएगा। एंट्रेंस टेस्ट जो है सोलह मार्च को होगा, इसमें कोई भी लेट लतीफ़ी नहीं होगी। और ये शेड्यूल ऑफ आप इस ये नोटिस को डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लीजिए और पूरी डिटेल्स आप पढ़ लीजिए। ठीक है, तो देखते हैं audit application form and application process, text fees, ये सब आपको देखना बहुत ज़रूरी है। तो ये देख लीजिए आप, यहाँ पर आल डिसिप्लिन के लिए जो सभी प्रोग्राम के लिए चार सौ रुपये एस सी एस टी वाले देंगे और अदर्स के लिए आठ सौ फीस है, ये नॉन रिफंडेबल रहेगी और सभी के लिए, सभी कोर्सेज के लिए, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ऑनलाइन आप कर सकते हैं। और थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन वगैरह दिया गया है कि किस तरह से अप्लाई करेंगे आप। तो अप्लाई करने के लिए ये ऑफिशियल जो साइट है इसकी, ये आप देख सकते हैं, ये ऑफिशियल साइट है अप्लाई करने के लिए। यहाँ से आप आर ई टी मेन 2021 पे या क्लिक टू अप्लाई RET कर सकते हैं। ऊपर आपको साइट दिख रही है, यहाँ से चीज़ें हो सकती हैं। ठीक है, और ये PhD through RET, RET यहाँ आयोजित होता है। यहाँ पर आरईटी एंड डायरेक्ट एडमिशन जो आरईटी एग्जेम्प्ट रहेगा, मतलब इनका एंट्रेंस टेस्ट नहीं होगा, ये डायरेक्ट जाएंगे। तो जो आरईटी एग्जेम्प्ट वाले हैं वो कौन सी कैटेगरी वाले हैं वो मैं दिखा देता हूँ आपको। तो डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी, विद्यावारिधि डिग्री जिसे आप कहते हैं, विद्यावारिधि जो है वो संस्कृत में होता है। Offer referred to as to PhD degree, यहाँ पर इन वेरियस डिसिप्लिन आपको बताया जा रहा है। यहाँ पर जो है through RET and RET exempt mode and section A table जो है वो through RET exempt mode only के लिए है for registration in September 2021 and March 2022 semester. Registration of candidate shall be done as per norms decided by academic council of the university from time to time. और यहाँ पर नीचे लिखा है कि those candidate Are expecting their NET result by April 15 2022 are also eligible to apply provided their other eligibility condition are fulfilled by the last date of application. ठीक है, there will be no separate notification of for March 2022 term. अब ये आपको अच्छे से हो जाना चाहिए पता कि 2022 के लिए अब फिर से फॉर्म नहीं आएगा। ठीक है, ये दोनों एक साथ हो रहा है तो आप इसको ध्यान से समझ लें। For RET exempt candidate admission to the said program shall be through the research entrance test to be conducted on 16th March and B कह रहा है कि directly for the RET exempt category as detailed as section H of this information bulletin. Eligible condition and other details are provided section C. अब यहाँ पर इंटीग्रेटेड एमफिल वाले भी देख सकते हैं और एमफिल वाले भी देख सकते हैं। अब यहाँ पर जैसे आप नीचे आएंगे ना, यहाँ पर हर एक डिपार्टमेंट के लिए फैकल्टी ऑफ आर्ट जो है सभी के लिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी दी गई है। आप इन एलिजिबिलिटी को ध्यान से पढ़ें, ठीक है। तो यहाँ से आप देखेंगे ये सीटों की डिटेल्स शुरू हो जाती हैं कि कितने कितनी सीट हैं। जैसे कि सीट अगर आप देखे रहेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा कि कितनी सीटें हैं टोटल्स। तो यहाँ पर अच्छी खासी सीटें हैं, जितनी सीटें खाली थी। और 2020 का एडमिशन अभी हाल ही में कंप्लीट हुआ है तो सीटें बहुत ज़्यादा नहीं होंगी, लेकिन कुछ कुछ डिपार्टमेंट में तो अच्छी खासी सीटें यहाँ पर अवेलेबल हैं, ठीक है। और ये आप देखेंगे तो यहाँ पर structure of research entrance test कि किस तरह से एंट्रेंस टेस्ट होगा। तो RET will be will have two components. इसके लिए डिटेल्स मैंने बनाई। टेक्स्ट ए जो रहेगा will be based on subject knowledge, assessment of logical and analytical capability and research methodology. और जो टेक्स्ट बी होगा will cover personal interview to test aptitude for research, ठीक है। तो टेक्स्ट ए के बारे में यहाँ पर डिटेल में दिया गया कि कितने क्वेश्चन होंगे। This will have total 100 MCQ and this test will have 120 minute and 300 marks, ठीक है। यहाँ पर each question will carry 3 marks for correct answer and 1 marks will be deducted for a wrong answer. तो निगेटिव मार्किंग यहाँ पर है। और यहाँ पे minimum 35% marks in text A आपको लाना है, मतलब टेक्स्ट ए में 35% मार्क्स पासिंग रहेगा, ठीक है। फिर टेक्स्ट बी जो है ये पर्सनल इंटरव्यू है, इसको भी आप ध्यान से देख लें कि यहाँ पर क्या क्या डिटेल रहेंगी। यहाँ पर यह भी कह रहा है कि the the minimum qualifying mark for RET is 210, 210 marks आपका आरईटी का रहेगा, ठीक है। ये दोनों डिटेल्स मिनिमम और मैक्सिमम की है, तो ये आप देख लें। फॉर एडमिशन टू सुब्रतन स्टडीज, तो इसके लिए यहाँ पर है। और तो ये रही काम की डिटेल्स, और जो डिटेल्स हैं वो खुद आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि बहुत लंबी पीडीएफ है, उसको बताया नहीं जा सकता, ठीक है। मेन मेन चीज़ें हमने आपको बता दी, कुछ छूटता है तो आप कमेंट सेक्शन का यूज करें, आपको सारी डिटेल्स दी जाएंगी। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।